हेलो डाइस इस तरह से हो गया शुरू हमारा वी लॉग साटड़े आफ्टरनोन हो गए है आज मेरी मेड नहीं आ पाई तो घर की सफाई के साथ साथ पीस भी नहा चुकी है और मैं भी नहा चुकी हूँ और अब होगी पीस के ड्राइंग तो मेरी बार ड्राइ हो चुके आप लोग जानते हैं मैं टॉविल ड्राइ ही करती हूँ इस बार मैं यह लेकर आई हूँ री वाइचर लिफ्ट का सीरम जिसमें वाइचर में थी है हाइल्गोनिक आसिड है और जाने क्या करें मेरा सुभा का रूटीन तो आप लोग को पता है सुभा उत्ते ही सबसे पहले मैं यह ब्रश करने के बाद पहले यह संस्क्रीम लगा और अब मैं लगाऊंगी मॉइस्टिराइजर क्रीम एंड सिटाफेल में इस माइ फेवरिट जित्ती लोग मुझे जानते हूं का भी है मैं लोगों को देखा कि ऐसे से नहीं अपड मोमेंट कीजिए हमेशा है इवरिटिंग आप अपड मोमेंट इस करेक्ट यह है मैं फेशल अगरे कभी कुछ करती नहीं है देखिए थोड़ा अभी पीला होने तक आगे जो मुझे लग गया था पंदरा दिन हो रहे है नाट्रिली विदाउट इनू आंटी इंफ्लेमेटी द्रग नापकों क्योंकि मैं लेती हूं अपनी बचा हुआ थोड़ा मेंधर लगा देते हैं अब मेरी डॉर्टर ने बोला है घोलोश पतल क्या बोलती है उसको तो उसने मंगाया तो मेरे लिए भी मंगाया जेड का यह रोलर फेश्यल रोलर तो मैं करती तो हूं क्याते रोलर तो घुमाना ही चलिए वैसे कोई भी आप क्याते है प्रेशर यह अक्योप्रेशर भी हो सकता है लिंफाटिक ड्रेनेज भी खोल सकता जिसके कारण ही यह आपके स्कीन का टोन रखता है वैसे आप जो खाते हो वही बनते हो तो मेरी स्कीन का और मेरे कोई रिंकल्ज ना होने का राज है मेरा फास्टिंग मेरा वन मील डे मेरा कीटो डाय एंड लॉट्स अप कुलाजिंग तो यह आपके लिए है अगर आपके आपके मीचे पफ है यह मेरा तो जो लगा थमार उसलिए है तो आखोटे कीजिए यहां करते कि ने मुझे पता ने करके देख लेते हैं गलत होगा तो कोई नो कोई करेट कर यह देगा पर आई थिंग प्रिंसिपल बिहाइंड देख इस इस तिमुलेशन ऑफ सर्कुलेशन अन अक्यूप्रेशर सेल्फ अक्यूप्रेशर मेरी बेटी का मानना है कि आसे करने से आपका डबल चिन भी जाता है अब मैं एक्सरसाइस ही बहुत करती हूं तो डबल चिन की गुंजायश नहीं है वैसे आभी दस किलो वेट और कम करना है बड़ा एक लिटल लेजी क्योंकि मेरी उम्र में लू स्किन बहुत जल्दी हो जाती है अम लू स्किन नहीं चाहते हैं हो गया ना बस और मेरे साथ साथ नहीं पहले मेरी बेटी रेडी होई है फिर मैं अभी बताते हैं यह है हमारी पीस जो ड्राय होके रेडी हो चुकी है आज इनको आजकल इनको पोनी टेल का बहुत कंडाला आता है क्योंकि यह सोचती है बाल में बित्ता में प्रेशर नहीं देती फिर भी तो अब मैंने एक आईडिया के आपने देखा मेरी दोगो की चोटी इसकी दो चोटी यहां डाली है मैंने ऐसे क्योंकि नहीं तो इसको आखी नहीं दिखते हैं आखे दिखाओ आखे दिखाओ जब ए नहाती होने से बहुत नीनद आती है आखे दिखाओ दो बोलो Hello Hi Baby Hello तो यह है हमारी पीस हम लोग ना जो कि साधड़े को ही तैयार हो गए है और क्यूंकि हम संदे को अब बदलेंगे अपनी बेची यही रूटीन है कहीं जाने का मन नहीं है थोड़ा जाने का मन हो रहा था तो सुनाएं केसिस बढ़ रहे हैं नहीं भाया मैं घर पर ही ठीक हूं और आप भी प्रोटोकॉल को दियाद रखे अरे क्या होता है करके बेफिकर मत रहे है आज का दिन मैंसे कुछ अब खास नहीं है खाना तो मैं शाम को एक खाती हूं तो जब मेरा कुक आएगा शाम को हाँ आज कल कुक है लोगडाउन लग गया तो वो भी गया तो वो दो र अगर आप लोगों को कोई मूवीज पता है नेटफ्लिक्स पे डिजनी हॉट स्टार का पेड तो मैं करती ने भाई यतना साथ तीन चार हजार का सब्सक्रिप्शन नहीं कर सकती मैं नेटफ्लिक्स पे अगर रेगुलर में होगा तो फिल्म रेकेमेंट जरूर कीजे कि मैं आने वाले हफ्ते में क्या देखोंगें बहुत सी किताबे हैं जो मुझे शुरू में ही ग्रिप नहीं कर पाई तो मैंने उनको इनकंप्लीट छोड़ा है तो सोच रही थी वो किताबे जरूर पढ़ूँगी जितना बोरिंग हो दो दो बनना है न क्यूंकि बोरिंग भी हो कॉंटेंट तो भी पढ़ना चाहिए आपको वैसे एक नई किताब आई है मेरे एक मित्र है फेस्बुक के पेज उनकी जिंदगी ये रही वो किताब आये होग किया आप लोगों को दिखाई दे रही होगी तो ये तेज है मेरे तेज राज गहलो तो ये उनकी यू कह रहे ह है और बहुत अच्छा लिखते हैं तो किताबे महंगी नहीं होती हुनो हमेशा गो एंड बाइब बुक सा डाइंग बुक स्टोर्स अ डाइंग पॉब्लिकेशन अ डाइंग तो गो एंड बाइब बुक अब कुछ सब्जेक्स के बारे में हम ज़रूर बात करेंगे हलके हल जैसे बहुत इंपोर्टन चीज़े आपकी हार्ट हेल्थ के लिए वह है पुटैश्यम साइक्ट्री डॉक्टर जादा दर क्या करते हैं ब्लड प्लड प्रशर कम करने लिए नमक कम कर देते हैं इट इस नॉट इस सॉल्ट फिर सॉल्ट और कम हो जाता है अच्छली पुट ब्लब होती है तो खाने में पुटैश्यम बढ़ाईए पुटैश्यम आपको बहुत ग्रीन वेजटेबल में मिलेगा अवकॉडो में मिलेगा बनाना खेर बारा बनाना खाने पड़ेंगे पुटैश्यम की डेली रिक्वार्मेंट पूरी करने के लिए मैं तो आसान सा तर मतलब होई जाता है और हजार बारासों तो डायेट में चला जाता होगा तो जब यह डायेट करेंगे तो बेल पेपर्स शिम्ला में खाये वेजटेबल ज्यादा खाया भी समर्स है तो कांदा नीम्बू मत गूलिया खाने में इट इस गूइंग तो सेवियो फ्रम हीट किया तो दुबारा बात करूंगी थोड़ी थोड़ी भूग लग रही है जो मैं करती हूँ इसको कहते हैं इंटर्मिटिन फास्टिंग याने के तक्रीवन 20-21 घंटा में इंटर्मिटिन फास्टिंग करती हूँ सिर्फ एक कप कॉफी या ग्रीन टी ऐसे कुछ उटने के बाद लेती हूँ और हल्दी वाली अजिए अजिए और या जाए जाए और या मुझे चार साल में आदत हो गये और क्यूँ कि आपका ग्रोथ हर्मोन जो है 2000 प्रतिशद भी इंक्रीज हो सकता है और ग्रोथ हर्मोन के क्या फाइदे है वो मैं आपको पहले वाली वीडियो में बता चुग है मेरा क्रिस्टल कॉर्ण लाइए और भी अजै कुगए और बतागा जैथ भी स्थे स्वार कुछांशा 2 हूं 0 तो यह meditation, kriya और एक routine जो follow करते हूं यही मेरे चेहरे पर यह मुस्कान लाता है और मुझे enthusiastik बनाता है जिन्दगी में आप दोस्ट ढून सकते हैं, रिष्टदार नहीं ढून सकते हैं, खेर जो है रिष्टदार आपको मानना परता है मैं मिस करती हूं, मैं आपकी लोगों के वी लॉग देखती हूं तो आइसा लगता है, मेरे पास तो कोई है नहीं कुछ मनाने को पर हां मेरे पास एक अची चीज है, मेरे पास ग्यान है, क्रीटिविटी है, जो मैं जरूर आप लोगों से बाटती हूं तो जैसे कि मैंने आप लोगों से कहा था, potassium is very good for heart, potassium sodium के साथ मिलकी fluids को balance करता है, जो गर्मी जितनी बढ़ रही है, इसमें बहुत जरूरी है potassium आपका blood pressure नीचे लाता है, potassium आपके cells को और आपके nerve और muscle को energy देता है, potassium आपके excess fluid को down करता है, जो fluid retention को देता है yuric acid को भी buffer करता है, yuric acid जब बढ़ता है, गाउट होता आपको याद है न सब, नी में पेहन, पैर में पेहन, येस, उसमें भी करता है potassium आपको बहुत सारे green vegetables में, nuts में, पिस्ता में, pumpkin seeds में, meats में, eggs में मिलता है मगर 4800-4300 mg जाने के लिए आपको धेर सारा खाना पड़ेगा अगर आपको दिल की धड़कन बढ़ने की शिकायत है या आपको diabetes है या आपको cell में energy महसूस नहीं होती है, nerve और यह सब तूंटा हमेशा करते रहते हैं तो potassium आपके लिए बहुत ज़रूर है और 8-9 cups vegetables, meat या इतना कोई खाता नहीं है तो potassium citrate ज़रूर खरी दी है और खाने के बाद 3-4 capsule आराम से खा लीजे, आपको यह दिक्कते नहीं होगे दूसरा important तत्व है हमारा B1, B1 को कहा जाता है nerve का vitamin तो B1 क्या करता है, वो insulin को balance करने में भी help करता है, myelin sheath, nerve के around जो एक protective sheath होती है उसको बनाता है, maintain करता है, तो diabetes में जो लोगों को शिकायत होती है, tingling, numbness की या nerve, pain की या बाद में sensation जाने लगता है तो B1 बहुत ही important vitamin है, B1 अलग से लेंगे अगर आपको यह तकलिफ है तो आपको बहुत फाइदा करेगा 200 mcg या जो भी उसका है, वो बोटल में आता है, आप उसको लीजिए, वो आपकी मदद करेगा B1 भी हमें हर eggs में मिलता है, nuts में मिलता है, green vegetables में मिलता है, shimlamich में मिलता है, tomato में मिलता है पर यह सब इतना कोई खाता नहीं है, तो अगर आपको शिकायते हैं, diabetes है या आपका high sugar है तो B1 आपकी help करेगा क्योंकि वो insulin को stabilize करने में भी help करता है तीसरा है zinc, zinc भाई कमाल का है, zinc अगर proper नहीं हो deficiency तो आपका growth retardation हो सकता है आपके sexual potency में problem आ सकती है, आपके gonad development में मितलब आपके sex organ development में भी problem आ सकती है आपको हमेशा खराब खुरुदरी skin या skin से related rashes problems हो सकती है diarrhea आपका नार हो कि हाँ zinc deficiency हो तो भी आपको diarrhea हो सकता है तो इतने सारी important है कि आपके अगर wounds जल्दी हीलने हो रहें वो भी zinc deficiency zinc भी आपको pumpkin seeds में मिलता है, eggs में मिलता है, vegetables में मिलता है symptoms कम होते है तो alternate day कीजिए फिर दो एक दो में अमत लीजिए अपना overall health maintain कीजिए फिर आपको गर लगे तो दुबारा लीजिए ज़रूरी नहीं की बात बात है इसके बाद है selenium, selenium बहुत important है वो आपके active thyroid hormone को बनाने में मौदद करता है तो यह है trace mineral ठीक है तो जो हम लेते हैं वो T3, T4 वो बनाने में selenium help करता है वो भी nuts में, badam, pista, pumpkin seeds, nuts, vegetables और meat में यानि फिश में खासकर fatty fish में ये सारे चीज़े available होती है जिसे आपके thyroid को balance करने में भी आपको मदद मिलती है पर मैं सब बात की एक बात आपको बताती हूँ कि intermittent fasting करना अब हमारी जरूरत हो गई है वो कोई fad या fashion नहीं है क्योंकि ना पहले की तरह मौसम रहा, ना पहले की तरह खान पार मिलता है ना पहले की तरह हम active है physically illnesses को पैदा करने के लिए responsible है insulin resistance पे भी एक अलग वीडियो आपको मेरी वीडियो लिस्ट में मिलेगा playlist में जाए देखिये, comment कीजे अच्छा Netflix का इस बार का आप मुझे recommendation ज़रूर देना कि कौनसी फिल्म है आपने देखी, अच्छी लगी अरे वाँ तेज तुम्हारी बुक में तो बुक मार्क भी है तो मुझे लग रहा है कि कहानिया है या क्या है मुझे पता नहीं है humorist बहुत लिखता है तो एक पन्ना पढ़के बताती हो तेज खुश हो जाएगा दुनिया बसाओ या दुनिया दारी अब दुनिया में रहकर तेज at save the world हम लोग कभी आज के लिए जीते ही नहीं हम हमेशा भविश्य के लिए जीते हैं और भविश्य के लिए बहुत कुछ जमा करने के लिए आज से शुरू हो जाते हैं पर हमें ये पता ही नहीं चलता कि हम किसके भविश्य के लिए जी रहें अपने या किसी अंजान के और एक दिन कोई अंजान हमारे आज में आज से हमें उठा कर flashback में पटक कर अपना भविश्य बना कर चला जाता है येस होता है ने सब के साथ और हम बस सोचते रह जाते कि काश हम ऐसा करते काश हम ऐसा करते तेज अट present tense विकास भविश्य बल ज्यादा हाई हलो मत करना बेटा यहां इन बॉक्स में जाकर किसी दिन किसी का किसी की हाई लग गई न तो highlight हो जाओगे तेज अट अट रेट अट अफ काम की बाद Facebook ज्यान सिर्फ प्रकाश दिखा कर उसे प्रकाश राज बढ़ने की कोशिश मत किया कर अपना हाथ बढ़ा अंधेरों से उसे बाहर निकाल उसकी जिन्दगी में उजालों उसकी जिन्दगी को उजालों से रोशन कर राकेश रोशन बन तेज अया अट अट रेट अफ कोई मिल गया खुद गर आक्शन की उम्र में साटिस्वेक्शन ठीक नहीं बात-बात में क्लारिफिकेशन ठीक नहीं दिलों को आइड करने की जबरत जंदबाजी में ध्यान करना दोस्ती में सबस्राक्शन ठीक नहीं थोड़ा कंट्रोल में रखा करो निगाहों को तुम अपनी पहली मुलाकात में इतना ट्रांसाक्शन ठीक नहीं मिलना बिचणना तो लगा रहता है इश्क में हर मुलाकात पर ओवर्रेक्शन करना ठीक नहीं ले जाएगी किसी दिन कोई चची जान तुम्हें अगवा करके फेस्बुक की तस्वीरों में इतना अट्राक्शन ठीक नहीं तेज अट रेट अफ कुछ भी तेज ठीक नहीं इंट्राक्शन तेज बहुत इंट्रेस्टिंग लग रही है तुम्हारी बुक आट पढ़ोंगे और देखो मैं हसने लगी और आज की डेट में न भाई कोई आपको हसाए वो भगवान है नहीं तो आर्टिफेशल लाफट अकलब जॉइन करना पड़ेगा हसने के लिए लोगों से उमीद में रखते हैं वो प्यारा अपने आप से कीजिए आपका औरा ही वो भारा अच्छा प्यार आपके लिए लिए आएगा तो ठीक है उच नीच थोड़ा मौच्छा चलता रहता है पर बाक टू दे ट्राक बाक टू दे सोर्स आने के लिए डेली खुद से प्यार कीजिए एक्सराइस कीजिए अच्छा रूटीन रखे ध्यान कीजिए प्राणायम कीजिए वो आपको सेंक्टर करेगा आपके एनरजी को बैलेंस करेगा चकरा मेजिटेशन कीजिए कोई ने कोई एक अल्टरनेट healing का method अपने पास रखे जिससे कि आप स्वस्त रह सके और हर दिन जीवन का उत्सव बना सके जीवन के उत्सव में सब रंग होते है contradictions भी होते है attractions भी होते है avergents भी होते है cravings भी होते है सब कुछ होता है इन सब को balance लाने के लिए आपको जो suit करता है कीजिए और मुझे लगता है इस Saturday का vlog अब यही मुझे समापत कर देना चाहिए आशा है मेरी छोटी मुटी अकेली सी जिन्दगी आपको पसंद आए हो हाँ इस बार अमृता नहीं है वो पूने अपना घर खाली करने गई है और मेरी मदर भी उनको अकंपनी करने महाँ गई है तो मैं और पीस है आज लुना बेल यान्य अमृ की कैटS भी नहीं है क्योंकि अमृ उनको लेकर ही गूमती है तो मेरी मा, बेटी, कैट सहीद पूने में है और मैं यहां मुंबही में हूँ, शाम हो चुकी है सुहानी शाम डल चुकी, ना जाने तुम कब आओगे धावा भी रुत बदल चुकी, ना जाने तुम कब आओगे अगले हफते कुछ नाया लेकर और बाहर जाने की कोशिश करूँगी, आप वी लोग के चक्कर में तो बाहर चली जाओँगी, घर से, गर्मी बहुत पढ़ रही है, तो ध्यान रखे, इलेक्ट्रोलाइट्स, फ्लूइट्स पीजे, पिछले वी लोग में भी बोला है, हर ची आते रहिए, अपना खयाल रखे, मिलते हैं जल्दी अगले अपते